Brought to you by Agilis Diagnostics कि इन सबालों के बीच यूक्रेन ने कैसा कदम उठाया जो पूरी दुनिया को चौका रहा है। यूक्रेन ने एक साथ 34 ड्रोन से मॉस्को पर जवरदस्थ हमला किया है। मॉस्को इस हमले की चपेट में बुरी तरह आ गया। जगा जगा आग जनी और भारी नुकसान की तस्वीर देखी जा सकती है। यूक्रेन ने रूस पर अब तक का सबसे बड़ा ड्रोन हमला किया है। यूक्रेन ने मॉस्को पर दर्जनो ड्रोन दागे हैं जिसकी चपेट में आम लोग आ गये हैं। हमले के कारण कई फ्लाइट्स को डाइवर्ट किया गया। रॉटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन ने मॉस्को पर कम से कम 34 ड्रोन से हमला किया है। 2022 में होए युद के बाद से यूक्रेन का रूसी राजधानी पर ये सबसे बड़ा ड्रोन हमला है। इस हमले की वज़े से शहर के तीन प्रमुख हवाई अड्डों से उडानों को डाइवर्ट करना पड़ गया। हाला की रूसी रक्षा मंतराले के तरब से बताया गया कि रूसी वायू सेना ने तीन घंटे में पश्मी रूस के बाकी छेतरों में 36 ड्रोन नस्च कर दिये। देने की कीव सरकार की कोशिश नाकाम कर दी गई है रूस के तरफ से इसे आतंग की हमला करार दिया गया है मैं रूसी टेलिग्राम चैनलों पर पोच किये गए अन ओफिशल वीडियो में ड्रोनों को आसमान में असानी से घूमते हुए देखा जा सकता है तस्वीरे बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से हमले को अंजाम देने की कोशिश की गई है रूस की फेडरल एर ट्रांसपोर्ट एजनसी का कहना है कि डोमोदेवो, शेरेमेटेवो और जुकोवस्की के एरपोर्ट ने कम से कम 36 फ्लाइट्स को डाइवोट किया है लेकिन फ्लाइट्स का संचालन फिर से शुरू कर दिया गया है मॉस्को पर यूक्रेन द्वारा किया गया ये हमला अब तक सबसे बड़ा हमला माना जा रहा है लेकिन यूक्रेन की इस हमले को अमेरिका से जोड़ करके भी देखा जा रहा है क्योंकि उक्रेन ने इतने बड़े हमले को अंजाम दे कर ऐसे वक्त का चुनाव किया जब अमेरिका में सत्ता परिवर्तन होने वाला है बहुत जल्द अमेरिका के नए राष्ट्रपती के रूप में डॉनाल्ड ट्रम फिर से अमेरिका की बागडोर सम्हालने आ रहे है वही डॉनाल्ड ट्रम जो ये साफ कह चुके है ति रूस यूक्रेन की जंग में वो अमेरिका की संसादलों को यूक्रेन पर बरबाद नहीं करेंगे कई तरीके के एक्सपोर्ट्स अंकल लगा रहे हैं कि क्या रूस यूक्रेन यूद को समाप्त करने के लिए अमेरिका हत्यारों को यूक्रेन तक पहुंचाना बंद कर देगा ठेर यह होगा यह नहीं आने वाला वक्त बताएगा लेकिन फिलाल इस्ति यूक्रेन के लिए तनाप्पून है क्योंकि अब रूस इसका जवाब जरूर देगा बेरा रिपोर्ट भारत तक कुल कर देगा क्या आने अने वालाट वाला फिलागा ङुदी यूक्रेन तक जड़ा जब जरूर भारत झाल ड़ जरूरत देगा